Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं, ये वीडियो का सेकंड पार्ट है। आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं Bsc Agriculture 5th semester वालों के लिए disease of field and horticultural crops and their management. जैसा कि ये plantpathology का आपका जो सब्जेक्ट है, इसका आपका अगला पेपर होने वाला है, तो इसका मैं पार्ट टू आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। और भी आप लोगों के लिए वीडियो इस सब्जेक्ट से प्रभावित होते रहेंगे, तो लगातार आप लोग बने रहिए और वीडियो को लगातार देखते रहिए। इसमें मैंने कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट छांटे हुए हैं, वो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना एक बार, और कमेंट करके ये भी बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए इसमें बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहले क्वेश्चन में रखा गया है कि गेहूं के करनाल बंट का रोग का वर्णन करो। तो गेहूं का करनाल बंट रोग का इसमें वर्णन करना है। जैसा कि मैंने जितने में लिखा हुआ है इतना आप लोगों के लिए मतलब एक मतलब संतुष्ट उत्तर हो सकता है, लेकिन इसमें आपको कुछ थोड़ा बहुत और भी ऐड करके लिखना होगा, तब आपको अच्छे नंबर मिलने की ज़्यादा संभावना रहेगी। तो चलिए इसमें देखते हैं क्या क्या लिखा हुआ है कि इस रोग के लक्षण गेहूं के पहाड़ी बंट से सर्वथा अलग होते हैं। मतलब सबसे पहाड़ी बंट जो रोग होता है और करनाल बंट जो रोग होता है, दोनों के लक्षण जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं। तथा रोग के लक्षण उस समय तक प्रकट नहीं होते हैं जब तक कि बालियों में दाने नहीं बन जाते। अब ये इस रोग के जो लक्षण होते हैं वो दाने जब तक दाने नहीं बनते बाली में तब तक ये दिखाई नहीं देते हैं। तथा संक्रमित बाली में कुछ दाने ही बंटयुक्त होते हैं। मतलब करनाल बंट से ग्रसित जो होते हैं कुछ दाने ही इससे ग्रसित होते हैं। सामान्यतः रोग ग्रसित बाली में कुछ दाने आंशिक रूप से अथवा पूरी तरह से काले पाउडर में बदल जाते हैं। तो ये था गेहूं के करनाल रोग का कारक और ये था इसके लक्षण थे। ठीक है, ये आप लोगों ने देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर बताया गया है कि बाजरे का जो हरित बाली रोग होता है, ग्रीन ईयर डिजीज जिसे बोलते हैं, हरित बाल रोग होता है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें बताया गया कि इस रोग से ग्रसित पौधे हल्के पीले, छोटे व कमजोर रह जाते हैं। इसमें पत्तियां हरिमाहीनता के कारण हल्की व पूर्णता पीली व सफ़ेद हो जाती हैं। इसकी पत्तियां जो होती हैं वो हरिमाहीनता के कारण हल्की व पूर्णता पीली या सफ़ेद हो जाती हैं। इसमें हल्के हल्के पीले, छोटे व कमज़ोर रह जाते हैं पौधे जो होते हैं। पौधा ग्रसित वाली की अवस्था में हो जाता है, जिसमें संपूर्ण पौधा हरी पत्तियों का गुच्छा जैसा दिखाई देता है तथा बाली बहुत छोटी रहती है और इसमें दाने भी नहीं बनते हैं। पौधा बौना व झाड़ीनुमा हो जाता है। पौधे में क्या हो जाता है, बाली नहीं बनती और बाली में दाने भी नहीं लगते हैं और पौधा कैसा हो जाता है, मतलब एक हरी झाड़ीनुमा के रूप में दिखाई देता है पौधा। ठीक है, अब इसका जो नियंत्रण करते हैं वो किस प्रकार से करते हैं, तो नियंत्रण भी इसका देख लीजिए बाजरे का। तो इसमें बताया गया है कि सदैव स्वास्थ्य एवं प्रमाणित बीज को उगाना चाहिए। नंबर दो में बताया गया है कि खेतों में रोग ग्रसित पौधे जो होते हैं उनको उखाड़ कर जला देना चाहिए। नंबर तीन पर बताया गया है कि कम से कम पाँच वर्ष तक फसल चक्र को अपनाना चाहिए, जिससे ये जो रोग होता है ये नहीं हो पाता है। नंबर चार पर बात करेंगे तो इसमें बताया गया बीज को 2.5 ग्राम पर किलोग्राम थायराम से बीजोपचार करते हैं।
नंबर फाइव में बताया गया कि इंडोफिल एम फोर्टी फाइव के जीरो पॉइंट टू परसेंट घोल का छिड़काव भी करते हैं। नंबर सिक्स में बताया गया कि बाजरे की रोग रोग रोधी किस्में जैसे एम एच नौ सौ, नौ सौ एक, नौ सौ छप्पन तथा एम एच आठ सौ बयासी आदि किस्मों को उगाकर इस रोग में नियंत्रण कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर बताया गया है कि गेहूं के अनावृत कंद को नियंत्रण करने के लिए सौर ऊर्जा उपचार विधि का वर्णन करो। तो इसकी जो अनावृत कंडुआ जो होता है, इसके सौर ऊर्जा उपचार की जो विधि होती है वो क्या होती है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इसमें बताया गया कि इस विधि में सर्वथा बीजों को चार घंटे तक ठंडे जल में सामान्य तापमान पर चौंसठ से पचासी डिग्री फ़ारेनहाइट पर भिगोया जाता है। मतलब क्या होता है, बीजों को चार घंटे तक ठंडे जल में सामान्य तापमान जिसका कि रखा जाता है चौंसठ से पचासी डिग्री फ़ारेनहाइट पर भिगोया जाता है। ऐसा करने से बीज के अंदर सुसुप्त कवक जाल सक्रिय हो जाता है। इसके बाद बीजों को 10 मिनट के लिए 132 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान वाले गर्म जल में रखा जाता है। इस तापमान पर प्रसुप्त कवक जाल जो होता है वो मर जाता है। मतलब जो कवक द्वारा ये रोग फैलता है तो उसमें क्या होता है, जब बीजों को हम इतने गर्म पानी में रखते हैं या ठंडे पानी में जो रखते हैं वो 10 मिनट के लिए 132 डिग्री फ़ारेनहाइट पर जो गर्म जल में रखा जाता है, इससे क्या होता है, ये प्रसुप्त जो कवक जाल होता है इसके अंदर वो क्या होता है, अतः अंत में बीजों को सुखाकर बो दिया जाता है, वो मर जाता है। तो अंत में बीजों को क्या करते हैं हम लोग, सुखाकर बो दिया जाता है। इसे सर्वप्रथम अठारह सौ बयासी में स्विंगल ने खोजा था। स्विंगल एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने इस रोग की खोज की थी। कब? अठारह सौ बयासी में की हुई थी। अब यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए। इसमें बताया गया कि गेहूं के तीनों किट्टों रस्ट तथा उनके कारकों को बताइए। जो गेहूं के जो रस्ट होते हैं वह रस्ट होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है ब्लैक रस्ट, और दूसरा होता है येलो रस्ट, और तीसरा होता है ब्राउन रस्ट। तो ये तीन प्रकार के रस्ट होते हैं। इनको बोला जाता है, एक को बोला जाता है स्टेम रस्ट, दूसरे को स्ट्राइप रस्ट और तीसरे को लीफ रस्ट भी कहा जाता है। नंबर पहले फर्स्ट नंबर पर बात करते हैं हम ब्लैक रस्ट अथवा स्टेम रस्ट, ब्लैक और स्टेम रस्ट ऑफ वीट, इसकी बात करते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये गेहूं में लगने वाला जो रोग होता है, इसमें क्या होता है, जो पौधे में क्या होता है, जो का, काली पाउडर रुमा जो वो हो जाती हैं, आपकी जो दाने होते हैं वो काले हो जाते हैं। और इसका जो कॉजल ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है वो क्या होता है, पॉक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई। क्या होता है, पॉक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई होता है। नंबर सेकंड पर हम बात करेंगे येलो और स्ट्राइप रस्ट ऑफ वीट के बारे में। तो ये क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो पीले पीले दाने हो जाते हैं गेहूं में, जो रस्ट होता है वो स्ट्राइप टाइप में हो जाता है। और इसका कॉजेज ऑफ ऑर्गेनिज्म जो होता है वो क्या होता है, पॉक्सीनिया स्ट्राइफॉर्मिस होता है।
अब इसमें जैसे कि आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है तो इसमें कैसे हम याद रखेंगे, तो इसमें याद करने की एक मैं ट्रिक भी आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ कि स्ट्राइप रस्ट यहाँ पर दिया गया है। स्ट्राइप रस्ट से इसका जो कॉजेज ऑफ ऑर्गेनिज्म है वो आप लोग कैसे याद सकते हैं। स्ट्राइप रस्ट है यहाँ पर और यहाँ पर है स्ट्राइफॉर्मिस। तो इस प्रकार से पॉक्सीनिया स्ट्राइफॉर्मिस किस में होता है, येलो और स्ट्राइप रस्ट में होता है इसका ऑर्गेनिज्म, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं नंबर तीन पे। नंबर तीन पर क्या आता है, नंबर तीन पर आता है ब्राउन और लीफ रस्ट। ब्राउन और लीफ रस्ट में क्या होता है, इसका कॉजेस ऑफ ऑर्गेनिज्म जो होता है वो होता है पॉक्सीनिया रिकॉर्डिटा। क्या होता है, पॉक्सीनिया रिकॉर्डिटा होता है, ठीक। इस प्रकार मैंने ये तीनों आप लोगों को रस्ट बता दिए हैं गेहूं के बारे में। तो अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करते रहिए, ठीक है। लगातार आप लोगों को इसी प्रकार के वीडियो लगातार मिलते रहेंगे। चलिए मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।